नमस्कार, हम हम आज L.R.S का तीसरा पार्ट लेके आया, पार्ट थ्री L.R.S का, ठीक है। तो आज हम पार्ट थ्री में क्या क्या सीखेगा, आज L.R.S का फॉल्ट, मतलब हम जब एसीबी चार्ज करने के लिए जाऊंगा, slip ring motor को चालू करने के लिए, तब हमारा क्या क्या कंडीशन में मेरा एसीबी ट्रिप हो सकता है, वो आज आप लोगों को दिखाना है। तो पहले हमको क्या दिखाना है, पहले हमको एक L.R.S का वीडियो दिखाना है। वीडियो दिखाने के बाद हम एक एक करके पूरा आपको हम ये जो पॉइंट दिखा रहा हूँ, M N X five hundred contactor hold position क्या है, वाटर रेजिस्टेंस क्या है, एसीबी ट्रिप चेंज क्या है। तो पहले आप देख लीजिएगा L.R.S कैसे होता है, तो ऊपर से डिजाइन देख लीजिए। उसके बाद हम पार्ट फोर में और अंदर में दिखाऊंगा, उसका पावर सर्किट दिखाऊंगा। तो देखिए वीडियो एक एक करके, उसके बाद हम ये फॉल्ट लेके डिस्कस करूंगा। देखिए हमारा एसीबी क्या क्या चलते ट्रिप हो सकता है। सबसे पहले हमारा पार्ट ऑन है, इसमें हमारा एक नंबर में क्या है, M N X five hundred contactor hold position. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही है आपको पीछे जो कॉन्ट्रैक्टर रहता है शॉर्टिंग करने के लिए, जो slip ring से जो तीन केबल गया है उसमें न्यूट्रल बनाने के लिए M N X, M N X five hundred contactor use होता है। ये आठ सौ एच पी मोटर में यूज होता है। तो जब मेरा मान के चलिए, जब मेरा कॉन्ट्रैक्टर होल्ड पोजीशन में रहेगा, आप और आप जाके एसीबी चार्ज करिएगा तो धम करके एक आवाज होगा। आवाज होने के बाद एसीबी तुरंत ट्रिप हो जाएगा। तो उसमें पता चल जाएगा तो आपको एसीबी जो है उसका फॉल्ट होने का कारण यही है, आपका एम एन एक्स कॉन्ट्रैक्टर जो फाइव हंड्रेड कॉन्ट्रैक्टर पीछे लगा रहता है L.R.S के पीछे, उसमें होल्ड पोजीशन में है। तो सबसे पहले उसको जाके छुड़ाना पड़ेगा। छुड़ाने के बाद आपको जो, आपको जो L.R.S में जो पाती रहता है पानी का अंदर, उसमें रेजिस्टेंस इन का अंदर रहना पड़ेगा, रेजिस्टेंस इन होना चाहिए, मतलब आपको जो पाती वो पानी का अंदर डूबा रहना चाहिए, तब तो आपको L.R.S चार्ज करने के लिए जाएगा। तो हमारा सबसे पहले फॉल्ट क्या है, M N X five hundred contactor hold position, मतलब हमारा एसीबी का जब चार्ज करने के लिए जाऊंगा तब हमारा चार्ज ये जो M N X five hundred contactor hold position में नहीं रहेगा, मतलब ओपन पोजीशन में रहेगा। जब धीरे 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 पाती जब जाएगा उसमें टास होगा, पिछले वाला वीडियो में दिखाया, तब तो वो कॉन्ट्रैक्टर होल्ड होगा। होल्ड होने का बाद वो मोटर फुल स्पीड पकड़ लेगा। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, एसीबी चार्ज जब ट्रिप हो जाएगा तो हमारा पीछे वाला जो कॉन्ट्रैक्टर है उसका पोजीशन चेक करना पड़ेगा, मतलब उसको होल्ड पोजीशन में है ना ओपन पोजीशन में है। तो उसमें ओपन पोजीशन में रहना पड़ेगा, होल्ड पोजीशन में रहेगा तो आपको एसीबी ट्रिप हो जाएगा। दूसरा क्या है वाटर रेजिस्टेंस। मान के चलिए आपको कॉन्ट्रैक्टर सही है, सब कुछ सही है, रेजिस्टेंस इन भी है, फिर भी आपको एसीबी ट्रिप हो रहा है, तो आपको वाटर रेजिस्टेंस मतलब हमारा अंदर जो वाटर रेजिस्टेंस है थोड़ा थोड़ा सा छोटा डाल दीजिए, मतलब रेजिस्टेंस हमारा सही नहीं है, इसी का चलते एसीबी ट्रिप हो रहा है। तो हमारा दूसरा दूसरा ये वाटर रेजिस्टेंस पता चल ही गया है। वाटर रेजिस्टेंस किस कारण में होता है, मतलब थोड़ा सोडा डालना पड़ता है हमारा रेजिस्टेंस बनाने के लिए। तीसरा नंबर में क्या है, ACB trip change water soda, मतलब हमारा जो एसीबी ट्रिप हो रहा है, फिर एसीबी ट्रिप हो रहा है, मगर फिर भी हम इसमें थोड़ा सोडा डाल दिया, फिर भी हमारा एसीबी होल्ड नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या है, मेरा एसीबी का जो पानी है उसमें दो बाल्टी पानी निकाल के फिर दो बाल्टी फ्रेश पानी उसमें डाल दीजिए और उसमें साथ थोड़ा सोडा डाल दीजिए। सोडा कितना डालिएगा, सौ लीटर पानी में एक के जी सोडा डालिएगा। उसी हिसाब से आपको एक के जी में एक लीटर में एक सौ ग्राम का सोडा डालना पड़ेगा। उसी हिसाब से आप सोडा डाल दीजिएगा, उसका कैलकुलेशन करके सोडा डालिएगा। सोडा ज़्यादा मत होने से आपको एसीबी ट्रिप हो जाएगा। तो आपको ये तीनों पॉइंट पता चल गया है। ये होल पोजीशन में आपको क्या है कि नहीं उसको पोजीशन चेक करना पड़ेगा, वाटर रेजिस्टेंस चेक करना पड़ेगा। एसीबी का ट्रिप हो जाता है तो वाटर दो बाल्टी वाटर निकाल के उसको फिर दो बाल्टी उसमें पानी डाल दीजिए, तो आपको एसीबी चार्ज हो जाएगा, आपका मोटर घूमने लगेगा। उसके बाद देखिए 320 लीटर 320 लीटर पानी में आपको 3 केजी का सोडा डालना पड़ेगा। 320 लीटर में 3 केजी, उसी हिसाब से आपको सोडा डाल दीजिएगा। वाटर हीट फॉर सेंसर, मतलब हमारा जो L.R.S रहता है उसमें वाटर हीटर का एक तो वाटर हीट होने से एक तो सेंसर लगा रहता है। मान के चलिए आप एसीबी को चार्ज किया और एसीबी पे जोर से फ्लैशिंग करके बंद हो गया, तब तब एक कारण हो सकता है। उसमें कारण क्या है, उसमें जो सेंसर लगा रहता है, उसमें वाटर का जो सेंसर लगा रहता है वो सेंसर का प्रॉब्लम हो सकता है। तो सेंसर को काट दीजिए, सेंसर में कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। सेंसर को काट दीजिए तो आपको वाटर हीट नहीं होगा, आपको एसीबी चार्ज हो जाएगा। तो हमारा क्या है, आप एसीबी चार्ज किया तुरंत तुरंत आपको फ्लैशिंग करके आपको बंद हो गया एसीबी, मोटर में इसमें जल सकता है। तो ये आप ध्यान दीजिएगा। ये ये जो एक नंबर कारण में इसमें चलते भी मोटर जल सकता है। आपका 800 एचपी का मोटर इस कारण में जल सकता है। मतलब कभी भी मोटर चालू करने के लिए एसीबी चार्ज करने के लिए सबसे पहले इसको चेक करिएगा बढ़िया करके, मतलब हमारा 500 जो कॉन्ट्रैक्टर है वो होल्ड पोजीशन में है कि नहीं। ये हो, ये आपको बार बार चार्ज करिएगा तो मोटर आपको जल जाएगा। तो सबसे पहले आपको इसको चेक करिएगा, रेजिस्टेंस इन है कि नहीं वो चेक करना पड़ेगा। सब चेक करने के बाद आप एसीबी को चार्ज करिएगा। उसमें बाद देखिए slip ring डैमेज, उसका मतलब क्या है, जो slip ring का अंदर कार्बन लगा रहता है वो कार्बन सही कार्बन नहीं रहता है, प्रॉपर कार्बन नहीं रहता है, मतलब उसका क्वालिटी खराब रहता है, तो आपको slip ring को खा लेगा, slip ring खत्म हो जाएगा। तो आप ध्यान नहीं दीजिएगा तो slip ring उसमें खाने के बाद आपको वाटर आपको हीट होगा और हीट होने के बाद आपको slip रिंग में फ्लैशिंग होगा, आपको एसीबी को ट्रिप करा देगा। तो जब ऐसे पोजीशन में आएगा slip ring डैमेज हो जाएगा, तो उसमें क्या है, एक तो छोटा सा लॉक करके उसमें slip रिंग को है उसमें निकाल दीजिए। निकाल के लेद में उसको काटिंग कर लीजिए। ऊपर में काटिंग करने के बाद आपको slip रिंग फिर घुसा दीजिए अंदर में, तो वो slip रिंग सही हो जाएगा, आपको वाटर हीट भी नहीं होगा, आपको कार्बन फ्लैशिंग भी नहीं होगा, आपको एसीबी ट्रिप नहीं होगा, मोटर स्मूथ में चलेगा। तो ये जो ये जो छः नंबर पोजीशन में है slip ring डैमेज, ये पोजीशन में बढ़िया करके ध्यान दीजिएगा। ये पोजीशन बहुत अच्छा पोजीशन में है। ये पोजीशन का चलते आपको कार्बन खा जाएगा, आपको मोटर जल सकता है, कुछ भी हो सकता है। मतलब ये slip रिंग का डैमेज है, ये इसमें ध्यान दीजिएगा। जब भी ऐसे होगा उसको निकाल के थोड़ा लेद में काटिंग कर लीजिए, इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा निकाल के कार्बन हटा के थोड़ा निकाल के उसमें लेद में जाके थोड़ा उसमें आपको ऊपर वाला जो साइड है उसमें काटिंग कर लीजिए, मतलब लेवल कर लीजिएगा। जो कार्बन साइज से बैठेगा slip रिंग मतलब फ्लैशिंग नहीं मारेगा कार्बन। तो बस slip ring कार्बन और ब्रोकन, मतलब slip रिंग का जो प्रेशर में जो अप डाउन अप डाउन करेगा उसमें चलते आपको कार्बन ब्रोकन हो सकता है, मतलब कार्बन टूट सकता है। तो उसका चलते आपको एसीबी ट्रिप हो सकता है, उसको जोर से फ्लैशिंग मार के एसीबी को ट्रिप करा देगा। मतलब कभी कभी क्या है, कार्बन slip रिंग का अंदर पूरा चिपक जाता है, तो उसमें भी ध्यान दीजिएगा। कभी भी slip रिंग चालू करने के पहले आपको कार्बन को चेक कर लीजिएगा, मेरा कार्बन का क्या पोजीशन में है, मतलब कार्बन स्मूथ में अप डाउन अप डाउन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो पूरा देख लीजिएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में एक दिन दिखाऊंगा slip रिंग का क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है और उसका सॉल्यूशन क्या है। और ACB NO position not working मतलब क्या है, जब आप एसीबी को चार्ज करिएगा तो उसका एनओ पोजीशन में उसको इंटरलॉकिंग है, एनओ पोजीशन में आपको जाके L.R.S में जाएगा। L.R.S आपको जो थ्री फेज जो मोटर लगा रहता है, जो पाती को जो उसमें उसको जो स्पीड कंट्रोल के लिए जो पाती लगा रहता है उसमें जो पाती को ठेलने नहीं देगा। मतलब एनओ पोजीशन आपको एनओ से आपको एसीबी का एनओ से आपको सप्लाई नहीं जा रहा है, इसका चलते आप पता चल ही जाएगा जो आपको एसी आपको जो L.R.S है वो काम नहीं करेगा और आपको एसीबी ट्रिप हो जाएगा। तो ये जो आठ पोजीशन हम देखा है, आठ तो फॉल्ट हम देखा है, ये पूरा ध्यान दीजिएगा। कभी भी आपको एसीबी को ट्रिप हो जाएगा तो पूरा ध्यान दीजिएगा। और एक तो फॉल्ट होता है, वो क्या फॉल्ट होता है, मान के चलिए आप एसीबी को चार्ज किया है, मगर एसीबी को मोटर नहीं घूम रहा है, मगर एक तो साउंड आ रहा है, बैड साउंड आ रहा है, ठीक है। तो अब आपको पता चल जाएगा जी आप हमारा जो एसीबी है उसमें दो फेस ले रहा है, मतलब हमारा एसीबी को थ्री फेस होता है, जो हमारा मोटर थ्री फेस है तो तीन तो आपको पोजीशन रहता है, मगर दो पोजीशन काम कर रहा है, एक पोजीशन काम नहीं कर रहा है एसीबी का। तो एसीबी को निकाल के उसमें एक तो ठीक कर लीजिएगा, आपको स्प्रिंग जो है काम नहीं करता है कभी निकाल के उसको काम कर लीजिएगा। तो आपको तीनों फेज जाना चाहिए, तीनों फेज जाएगा तो मोटर घूमेगा, तीनों फेज नहीं जाएगा तो मोटर गो करके साउंड होगा, बैड साउंड होगा, मगर मोटर नहीं घूमेगा। तो हमारा जो आठ तो पोजीशन देखा है, आठ आठ पोजीशन ध्यान से ध्यान दीजिएगा तो हमारा slipring motor बढ़िया करके चलेगा और कोई फॉल्ट नहीं होगा। और फॉल्ट होने से एक एक फॉल्ट को आप निकाल सकता है ये ये वाला वीडियो से। Thank you.